इन दिनों बॉलिवुड में पुरानी फिल्मों को फिर से रिलीज करने का ट्रेंड चल रहा है। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जो अपने समय में दर्शकों के दिलों को छूचाती हैं और सालों बाद भी उनकी यादे ताजा रहती हैं। ऐसी ही कुछ फिल्में जिने हाल ही में फिर से बड़े पर लाया गया है उनमें मैंने प्यार किया रहना है तेरे दिल में और गैंग्स ऑफ वाजेपूर शामिल हैं। इसी क्रम में अब यस चोपड़ा की डारेक्ट की गई फिल्म वीर जारा भी शामिल होने जा रही है। कैमिस्ट्री ने दर्सों को भावुक कर दिया था। फिल्म में मनुज बाजपे, अमिताब बच्चवन, हिमा मालनी और आनी मुखर जी जैसे दिग्गत कलाकार भी एहम किरदार में नज़र आए थी। अब यह फिल्म 13 सितंबर को फिर से सिनेमा घरों में रिलीज होने जा रही है। वीर जारा का बजट 23 करोड था और इसमें वर्ल्ड वाइल्ड बॉक्स ऑफिस पर 97.64 करोड की कमाई की थी। इस फिल्म के गाने भी हिट रहे थे और आज भी लोगों की जुबान पर है। यह फिल्म 2004 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले फिल्मों में से एक थी। शारुक खान इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म केंग को लेकर चर्चा में हैं जिसकी शूटिंग नवंबर 2024 में शुरू होगी। सोजोय घोस के निर्देशन में बन रही इस फिल्म में शारुक के साथ उनकी बेटी सोहाना खान और अविशेक बच्चन भी नज़र आएंगे। फिल्म के 2025 के आखिर तक रिलीज होने की उमीद है। शारुक आखिरी फिल्म 2023 में हुई डंकी में दिखाए दिये थे प्रिटी जिंटा जो आखिरी बार 2018 में भाई जी सुपर हिट में नज़र आई थी। अब सनी देवल के साथ लाहौर उन्नीस सो स्यंतालिस में वापसी करने के लिए तयार है। राजकुमार संतोसी के निर्देशन में बन रही इस फिल्म को आमिर खान प्रोड्यूस कर रहे हैं और यह 2025 में गरतंत्र दिवस पर रिलीज होगी।